गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में कौन से बॉयलर पे बात करने वाले हैं हम? Babcock Wilcox boiler के बारे में। तो Babcock Wilcox boiler early nineties में ही बनाया गया था। जो लास्ट लेक्चर में हमने देखा था Cochran boiler, सेम वैसा ही ये बॉयलर है, लेकिन जो Cochran boiler है वो था फायर ट्यूब बॉयलर। तो फायर ट्यूब बॉयलर की कुछ प्रॉब्लम्स है, जैसे कि उसका जो एफिशिएंसी है वो लो है, उसका जो स्टीम रेट है वो कम है। सो उसके प्रॉब्लम के सॉल्यूशन में ये बॉयलर बनाए गए थे। Babcock Wilcox is a solution of the fire tube boiler. तो Babcock Wilcox boiler वो वाटर ट्यूब बॉयलर है। सेम Cochran boiler की तरह ही इसमें पहले हम क्या ड्रॉ करेंगे, फिगर ड्रॉ करते हैं, उसके बाद कौन कौन से पॉइंट लिखने हैं वो देख लेते हैं। तो पहले फिगर ड्रॉ करते हैं, अच्छे से समझ भी लेते हैं, उसके साथ साथ जो आपको लिखनी है वो। चलिए तो फिगर स्टार्ट करते हैं। पहले सबसे पहले हम ड्रॉ क्या करेंगे, एक ड्रम ड्रॉ करते हैं। ये हो गया एक ड्रम जो जिसके अंदर पानी भरा है, समझ लीजिए। इसके बाद इसका एक फ्रेमवर्क यानी एक ब्रिक वर्क है ये। ये हो गया ब्रिक वर्क, यानी एक जनरली जो सिलेंडर है उसको सपोर्ट चाहिए, तो उसके लिए क्या चाहिए, एक पूरा एक कंस्ट्रक्शन किया होगा ब्रिक वर्क का। तो ये हो गया आपका ब्रिक वर्क। सबसे पहले हम ड्रॉ क्या करेंगे, ये वाटर ट्यूब बॉयलर है, तो सबसे पहले ड्रॉ करते हैं वाटर ट्यूब्स, तो उसके बाद अदर एसेसरीज इसके अंदर ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले जो ड्रम के अंदर जो पानी भरा है उसको बाहर लाने के लिए यहाँ से एक पाइप या एक ट्यूब बाहर निकालते हैं, ठीक है। अब इसके बाद ओके, सबसे पहले ड्रॉ क्या करना है, एक ट्यूब ड्रॉ करनी है जिसे हम कहेंगे डाउन कमर, और उसके साथ अटैच है डाउनटेक हेडर। इसके साथ क्या अटैच है, डाउनटेक हेडर। हेडर का काम क्या होता है, हेडर का काम डिस्ट्रीब्यूशन करना या फिर डिस्ट्रीब्यूट जो लाइन है उसको एक करना होता है। इसके बाद सेम यहां से एक राइजर, अपटेक हेडर है, इसका नाम अपटेक हेडर। सो ये अपटेक हेडर है और ये डाउनटेक हेडर है, यानी पानी यहाँ से पहले डाउनटेक हेडर में आएगा, उसके बाद यहाँ से ट्यूब्स दे रखी है बीच में। तो ये हो गई आपकी सारी वाटर ट्यूब्स, ये हो गया आपकी वाटर ट्यूब्स। रिपीट कर रहे हैं पहले से, वाटर जो ड्रम के अंदर जो पानी है उसको पहले कहाँ लाएंगे, डाउन कमर में। डाउन कमर कौन किसके साथ अटैच है, डाउनटेक हेडर के साथ। अब डाउनटेक हेडर के साथ सब वाटर ट्यूब्स कनेक्टेड है, यानी पानी यहाँ से डाउनटेक हेडर से कहाँ मूव होगा, सारी ट्यूब्स में। उसके बाद ये अपटेक हेडर है और ये वाले ये जो पार्ट है दैट इज योर राइजर, ये आपका राइजर हुआ। अब यहाँ से मुझे फ्लू गैसेस पास करने, यानी मुझे एक फर्नेस चाहिए, तो सबसे पहले फर्नेस ड्रॉ कर लेते हैं। ये हो गया आपकी फर्नेस यहाँ पर पहले, तो ये कौन सा पार्ट हुआ, this is your grate, this is ash pit. ये अगर ग्रेट है तो नीचे क्या रहेगा, एश पीट। ओके, यहाँ पे जो भी आप आ, कोयले को जला रहे हो, बर्न कर रहे हो, ठीक है, उसमें से जो भी गैसेस जनरेट हुए वो कहाँ पास होने वाले हैं, यहाँ ऊपर वाटर ट्यूब के पास पास होने वाले हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से एक पाथ बनाते हैं। सबसे पहले फ्लू गैसेस को यहाँ से ऊपर कहाँ ले जाएंगे, ट्यूब के पास। तो यहाँ से आपको एक बफेल प्लेट दे रखी है बीच में, देखो, तो गैसेस जो है वो यहाँ से ट्यूब के पास पास हो रहे हैं। उसके बाद यहाँ से वो टर्न लेके वापस नीचे आएंगे। अब एक और डिवाइस ड्रॉ कर रहे हैं हम, दिस इज सुपर हीटर। ये क्या ड्रॉ किया हमने, सुपर हीटर, यानी स्टीम स्पेस में से स्टीम पहले कहाँ आएगी, सुपर हीटर में, उसके बाद यहाँ पे स्टीम स्टॉप वाल्व थ्रू वो बाहर निकल जाएगी, ठीक है। रिपीट, जो भी स्टीम स्पेस में स्टीम है वो पहले कहाँ आएगी, सुपर हीटर में, उसके बाद स्टीम स्टॉप वाल्व से वो बाहर जाएगी। तो यहाँ से भी फ्लू गैसेस पास हो रहे हैं, यानी वो सुपर हीटर को भी हीट दे रहे हैं। अब सुपर हीटर के को सपोर्ट देने के लिए यहाँ से एक और बफेल प्लेट ले लो, ठीक है, यानी जो फ्लू गैसेस है वो वापस नीचे टर्न हो गया ऐसे यहाँ से। अब फ्लू गैसेस वापस नीचे आ रहे हैं। तो उसके बाद यहाँ से एक और स्ट्रक्चर ले लो, एक और सपोर्ट, जो सपोर्ट दे रहे हैं किसको, वाटर ट्यूब्स को सपोर्ट दे रहे हैं। ये सारी बफेल प्लेट्स है, यानी बीच में हर्डल्स है जो एक पाथ जनरेट करे फ्लू गैसेस के लिए। तो अब फ्लू गैसेस यहाँ से वापस ऊपर जाएंगे और बाद में यहाँ से यहाँ पे एक डैम्पर दे रखा है, यानी एक दरवाज़ा, तो यहाँ से फ्लू गैसेस बाहर निकलेंगे टू द चिमनी। इसके बाद हमें क्या ड्रॉ करना है, दूसरे एसेसरीज। तो दूसरे एसेसरीज सिंपल है, यहाँ पे एक मेन मैन होल दिखा दो पहले इंस्पेक्शन के लिए। अगर स्टीम स्टॉप वाल है तो मुझे एक सेफ्टी वाल भी चाहिए, तो ये आ गया आपका एक सेफ्टी वाल। उसके बाद वाटर लेवल इंडिकेटर, मैंने बोला था कि एक स्पेस उसकी किस में होनी चाहिए, ये वाटर इंडिकेटर उसका एक एंड किस में होने चाहिए, स्टीम स्पेस में, दूसरा एंड कहाँ पे होना चाहिए, वाटर स्पेस में। ये वाटर इंडिकेटर हो गया। उसके बाद ये आपका मड बॉक्स है, जो डाउनटेक हेडर का जो लास्ट पार्ट है, that is your mud box. कचरा जो भी है वो यहाँ पे जमा होगा। उसके बाद अगर मुझे बॉयलर को फ्लश करना है, मुझे साफ करना है, पानी निकाल देना है, तो यहाँ से बाहर एक लाइन ले लो, ये आपका हो गया ब्लो ऑफ कॉक, ठीक है, ओके। हम्म, ये ब्रिक्स वर्क तो हमें पता ही है, यहाँ पर भी यही ब्रिक वर्क्स है। उसके बाद एक important part that is fusible plug, जो फर्नेस के ऊपर आपको बताना है यहाँ पर। So this is your fusible plug. ये आपका सुपर हीटर, ये वाटर ट्यूब्स, और इस तरफ एक बता देते हैं हम फीड चेक वाल्व।
ओके, तो यहाँ पे हो गया आपकी Babcock Wilcox की फिगर। इजी है, देख, सिर्फ दिखने में कॉम्प्लिकेटेड है, वरना ये काफ़ी इजी फिगर है। अपने तरह से बनाओ इसको, थोड़ी सी लाइन इधर उधर होगी तो कोई इश्यू नहीं है, चलेगा। आपको सिर्फ इसके फिगर ड्रॉ करने से आपको पूरे मार्क्स मिलने वाले हैं, ऐसा समझ लो। तो, तो इसमें दूसरे पॉइंट्स आप कौन से लिखने वाले हो, तो पहले आप पहला पॉइंट आप कौन सा लिखोगे कि ये अर्ली, अर्ली नाइन्टीज़ का बॉयलर है, ये फायर ट्यूब के जो प्रॉब्लम है उसके वजह से इसको डिज़ाइन किया गया था, तो इसकी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए वाटर ट्यूब बॉयलर ये बनाया गया था। चलिए अब सेकंड पॉइंट में आप क्या लिखोगे, सेकंड पॉइंट में आपको लिखना है क्लासिफिकेशन ऑफ द बॉयलर, यानी बॉयलर को आप कैसे क्लासीफाई करोगे। ये बॉयलर कौन सा है, वाटर ट्यूब बॉयलर है, मल्टी ट्यूब बॉयलर है, इंटरनली फायर्ड है या एक्सटर्नली फायर्ड। तो एक्सटर्नली फायर्ड है, ड्रम के बाहर आप कंबशन कर रहे हो तो एक्सटर्नली फायर्ड बॉयलर है। नंबर ऑफ ट्यूब्स कितनी है तो मल्टी ट्यूब बॉयलर है। इसके अंदर जो ड्रम है वो कौन सा है तो कि हॉरिजॉन्टल बॉयलर है। तो आपको सारे पॉइंट्स लिख देने हैं, फिर से रिपीट कर रहा हूँ कौन कौन से, water tube boiler, externally fired boiler, horizontal boiler, multi tube boiler, coal fired boiler. तो ये सारे पॉइंट आप अंदर लिख सकते हो, ठीक है। थर्ड पॉइंट में आप क्या लिखने वाले हो, थर्ड पॉइंट में आपको लिखना है कि उसका वर्किंग लिखना है, यानी ग्रेड से यहाँ पे आप कंबशन कर रहे हो तो फ्लू गैसेस को एक पाथ दिया गया है बफेल प्लेट्स थ्रू, तो हीट कौन एब्जॉर्ब करेगा, वाटर ट्यूब एब्जॉर्ब करेगी। जो पानी गर्म होगा तो वो स्टीम जनरेट करेगा, स्टीम यहाँ से राइजर थ्रू कहाँ पे कनेक्ट कलेक्ट होने वाली है, ड्रम के अंदर कलेक्ट होने वाली है। तो उसको मैं यूज़ करूँगा सुपर हीटर में, उसके बाद वो बाहर निकलेगी स्टीम। तो बेसिक फंक्शन आपको लिखना है। ओके, तो लास्ट फोर्थ पॉइंट में आपको क्या लिखना है, फोर्थ पॉइंट में आपको लिखना है specification, यानी आ, उसका जो स्टीम प्रेशर है वो कितना रहेगा। Babcock Wilcox के अंदर जनरली thirty to thirty five bar pressure रहता है, यानी वो मीडियम प्रेशर बॉयलर है। इसके बाद उसका जो स्टीम जनरेशन कैपेसिटी है वो जनरली twenty thousand to forty thousand K G per hour है, तो वो आपको एक लिखना है। उसके बाद उसका जो इंक्लाइन एंगल है ये वाटर ट्यूब्स का, वो फाइव टू फिफ्टीन डिग्री होता है। ये थर्ड पॉइंट आप उसके अंदर specification के अंदर। और एक पॉइंट आप ऐड कर सकते हो कि जो Babcock Wilcox से बॉयलर है उसके अंदर वेट स्टीम और सुपर हीट स्टीम दोनों मिलती है आपको, क्योंकि इसके अंदर सुपर हीटर दिया गया है। सो ये आपको चार या पांच पॉइंट specification में लिख दो तो आपकी थियरी यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। अगर इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, और नेक्स्ट लेक्चर में हम पैकेज बॉयलर देखेंगे। So see you soon in next lecture.